अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel family Dastarkhwan. आज हम बनाने जा रहे हैं chicken Barra. ये बहुत ही Tasty, बहुत ही मज़े का बनता है। इसमें दो स्टेप है। हम चिकन को पहले पका लेंगे, फिर उसे हम भूनेंगे, फिर उसके बाद हम इसे ग्रेवी में डालेंगे। ये देखिए, हमने अपने घर की छन्नी में हमने इसे भून लिया है। इस तरीके से आप घर में आराम से चिकन को भून सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। अगर आप इसे गैस पर ना रखें तो आप कोयले का धुआं भी दे सकते हैं। बहुत ही Tasty बनता है, एक बार आप इसे ज़रूर बनाएं। इसके लिए हमने एक किलो चिकन ले लिया है। एक चम्मच हमने कूटी हुई लाल मिर्च ली है। एक चम्मच हमने गरम मसाला पाउडर लिया है। दो चम्मच हमने धनिया पाउडर ले लिया है। आधा चम्मच हमने काली मिर्च पाउडर लिया है। एक चम्मच ज़ीरा पाउडर ले लिया है। एक चम्मच एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। ये हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है। एक कप हम दही डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम मिला देंगे। ये हमने एक प्याज को लाल कर ली है और हम पाँच से छः हरी मिर्च और थोड़ी सी धनिया की पत्ती, इन सारी चीज़ों को एक साथ ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। इसके बाद हम चिकन में एक चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये हमारे छोटा चम्मच है, अगर आपके पास बड़ा हो तो आप एक चम्मच लीजिए। ये हमने चुटकी भर कलर फूड कलर यूज़ किया है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और जो हमने मसाले पीसे हैं उसे हम शामिल कर देंगे। प्याज, तली हुई प्याज, मिर्ची और धनिया की पत्ती। पिसे हुए मसाले में हम थोड़ा मसाला रख देंगे। ये हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और हमने एक नींबू का रस ले लिया है। चिकन में अच्छे से हम ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए, हमने नींबू का रस भी इसमें शामिल कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिला के कम से कम आधा एक घंटे के लिए आप फ्रिज में रख दें। ये हमने दो चम्मच तेल और हमने बटर डाल दिया, थोड़ी सी बटर ले लिया है। इसके अंदर हम चिकन जो हमने मसाले लगा के रखे थे उसे हम बिछा देंगे फ्राई पैन में। एक एक करके हमें चिकन रखना है फ्राई पैन पे। इसके जो मसाले बर्तन में रह जाएंगे उसे हमें बाद में ग्रेवी में यूज़ करेंगे। ये देखिए, जो मसाले हमारे रह गए हैं उसे हम बाद में बताएंगे। जो हम चिकन फ्राई पैन में डाले थे उसे हम थोड़ी देर के बाद पलटें ताकि नीचे से अच्छे से चिकन में कलर आ जाए और हम इसे ढक देंगे ताकि हमारी चिकन गल भी जाए।
चिकन काफ़ी पानी छोड़ देगा अपना, चिकन और दही। इसे हमें सुखाना भी है और गोश्त हमें 80 परसेंट तक गला लेना है। ये देखिए, सारी चिकन की पीस को आप पलट दें। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब हम दूसरे दूसरे साइड भी पका लेंगे। प्याज, मिर्ची और धनिया की पत्ती का जो मसाला बचा हुआ था मिक्सर में, उसे हम इसी बाउल में पलट देंगे, जिसमें हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा था। और थोड़ा सा हम पानी भी मिक्सर की वाटी को खंगाल के डाल देंगे। ये हमने 10 से 15 काजू लिए हैं, इसको हम भिगा दिए थे 10 से 15 मिनट पहले गर्म पानी में, ताकि हमारे काजू अच्छे से पिस जाए। ये देखिए, हम चिकन को उलट पलट कर लेंगे ताकि हमारे चिकन अच्छे से गल भी जाए और कलर भी इसका बहुत अच्छा आ जाए। आप थोड़ी थोड़ी देर में इसे चलाते रहें, नहीं तो मसाले नीचे से पकड़ने लगेंगे। चिकन हमारे तैयार हो गए हैं। गैस के ऊपर हम एक जाली रख देंगे। यह हमारे पास पुरानी जाली थी, उसी को हमने यूज़ कर लिया है। छलनी को आपके पास गैस वाली जाली हो तो आप रख दें, चिकन की बोटी रख दें। इसे आप एक बार पलट लें, उसके बाद हम इस पर घी डाल देंगे। दोनों साइड से अच्छे से हम इसे भून के निकाल लेंगे। ये देखिए कितना बेहतरीन ये भून के निकल गया है। अब हम एक दूसरी कढ़ाई में इसकी ग्रेवी तैयार कर लेंगे। दो चम्मच हमने तेल ले लिया है और हमने बटर शामिल कर दिया है। बटर से बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। अब हम इसके अंदर जो हमारे पास चिकन में लगे हुए मसाले थे, उसे हमने शामिल कर दिया है। अच्छे से सारे मसाले हम निकाल लें और कढ़ाई में डाल दें। अब जिसमें हमने चिकन को फ्राई किया था, भुना था, उस मसाले को भी हम अच्छे से फ्राई पैन में से डाल देंगे। थोड़ा सा पानी भी हम फ्राई पैन पे खंगाल के डाल दें। अब हम जो पीसे हुए काजू थे उसको हमने डाल दिया है। मिक्सर की वाटी को भी हम खंगाल के इसमें पानी डाल देंगे काजू के। और हम ये तीन चम्मच होममेड क्रीम यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो अमूल क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, मगर हमने घर की फ़्रेश क्रीम यूज़ की है। ये हमने काजू पिसे हुए वाटी का पानी खंगाल के डाल दिया है मिक्सर का। और इसे हम अच्छे से चला लेंगे।
इसे आप चख लें। इसमें अगर नमक कम लगे तो आप इसमें एक चम्मच नमक हमने डाला है और एक चम्मच हमने चाट मसाला डाला है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। अगर आपको इसमें तीखा कम लगे तो आप इसमें कुटी हुई लाल मिर्च शामिल कर सकते हैं। ये देखिए हमारी ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम इसके अंदर अपने चिकन शामिल कर देंगे जब ग्रेवी में उबाल आ जाए उसके बाद। ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम जो हमारे भुने हुए चिकन है उसे हमने शामिल कर दिया है। गैस को हमने बंद कर दिया है। चिकन डालने के बाद हमें ग्रेवी को नहीं पकाना है। ये बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाएँ। अब हम आपको सर्व करके दिखा रहे हैं। अगर आपको ग्रेवी ठीक लगे तो आप इसमें थोड़ा दूध यूज़ कर सकते हैं। आप आधा कप दूध डाल लें। ये देखिए हम आपको सर्व करके दिखा रहे हैं। बहुत ही Tasty बनता है। और इसका कलर और इसका जो हम चिकन को भुने थे, उसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप चिकन को ना भून पाएँ तो आप इसमें कोयले का धुआँ दे दें। ये बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट और बहुत ही अच्छा इसका कलर आता है। एक बार आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करें। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए। अल्लाह हाफिज़।